नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep. दोस्तों आज हम लोग daily current affairs में चर्चा करने वाले हैं अक्टूबर माह के अंतिम दिन यानी 31 अक्टूबर 2020 के समाचार पत्रों में से, जो कि आपके आगामी परीक्षाएँ चाहे वह SSC की हो, Delhi police, UPSI, Bihar SI, Rajasthan police, जितने भी एग्जाम हैं यह सभी परीक्षाओं में यह खबरें मदद करेंगी। तो आइए एक एक करके चर्चा करते हैं, जिसमें राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2020। तो PAI इसको कहेंगे, the annual report of PAI has been release by PAC. कौन, अब जैसे पूछ लेगा कौन इसे रिलीज करता है, तो पीएसी। पीएसी के बारे में हम आगे बताएंगे। Public affair centre framework, former Indian space research organisation, पूर्व इसरो के अध्यक्ष हैं के कस्तूरी रंगन और ये पीएसी के चेयरमैन है वर्तमान में। तो this report state that this ranking has been done on the basis of performance and continuous development, या इसको कह सकते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट, धारणीय विकास, सतत विकास के आधार पर यह रैंकिंग दी गई है। तो दोस्तों यह कौन सी संस्था देती है? Public affair centre. अब दक्षिणी राज्यों में जैसे देखिए केरल की सबसे ज्यादा है, तमिलनाडु की, उसके बाद है आंध्र प्रदेश, फिर कर्नाटका। वहीं उत्तर प्रदेश, उड़ीसा और बिहार की रैंकिंग में, बिहार रैंकिंग में सबसे नीचे है। देख रहे हैं ना, उत्तर प्रदेश का 1.461 माइनस में है, उड़ीसा और बिहार का आप देख रहे हैं माइनस में है। अगर छोटे राज्यों की बात की जाए तो 1.745 के साथ गोवा सबसे ऊपर है, उसके बाद मेघालय का स्थान आता है, फिर हिमाचल प्रदेश का। और इसमें इस पीएसी रिपोर्ट के आधार पर सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले राज्य व केंद्र शासित प्रदेशों में मणिपुर है, दिल्ली है और उत्तराखंड है। तो इस तरह से अलग-अलग कैटेगरीज बनाई गई हैं इसकी, ये ध्यान रखिएगा। अगर केंद्र शासित राज्यों की बात की जाए तो चंडीगढ़ 1.05 अंकों के साथ पहले पायदान पर है, इसके बाद दूसरे व तीसरे पर पुदुचेरी और लक्षद्वीप है। दादर नगर हवेली, अंडमान और जम्मू कश्मीर सबसे कम प्रदर्शन करने वाले प्रदेशों में शामिल हैं। अब यहाँ पर पब्लिक अफेयर सेंटर मैंने आपको बताया था ये क्या है। तो the public affair centre is a not for profit research think tank, यानी कह सकते हैं कि यह एक गैर लाभकारी अनुसंधान थिंक टैंक है जो बेंगलुरु कहाँ कर्नाटक में अवस्थित है और यह भारत में शासन की गुणवत्ता में सुधार के लिए काम करता है, खासकर सार्वजनिक नीति और भागीदारी शासन में अनुसंधान गतिविधियों का संचालन करता है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलुरु है। चेयरमैन कौन है? तो के कस्तूरी रंगन है। अब बढ़ते हैं अगली खबर में, ओबीसी रिजर्वेशन इन सैनिक स्कूल्स, यानी 27% सीट्स in Sainik school will be reserve for non creamy layer. ये ध्यान रखिएगा, non creamy layer OBCs from academic session 2021-22। अब देखिए यहीं पे प्रश्न बन जाएगा कि सैनिक स्कूलों में 27% सीटें जो ओबीसी जो कि गैर क्रीमी लेयर, जो क्रीमी लेयर में नहीं आते हैं, उनको यह आरक्षण की सुविधा मिलेगी और उसका सत्र क्या होगा, 2020-21 या 2021-22, इस तरह से प्रश्न बन सकता है। तो इस बात की जानकारी हमारे रक्षा सचिव कौन है, देखिए एक प्रश्न यहां भी बन सकता है, अजय कुमार ने दी। और ये जो सैनिक स्कूल सोसाइटी है या किसके अंतर्गत काम करती है, ये भी पूछ लेगा। तो रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत, यानी under the ministry of defence. और देश में ऐसे कितने आवासीय स्कूल हैं, रेजिडेंशियल स्कूल, 33 स्कूल का प्रबंधन करती है। और इसका जो सर्कुलर जारी हुआ, किसी भी चीज का पहले सर्कुलर जारी होता है, ये ध्यान रखिएगा। तो यह 13 अक्टूबर को जारी हुआ, जिसे पूरे देश भर के सभी सैनिक स्कूलों के प्रिंसिपल के पास यह जाएगा, फिर प्रिंसिपल उस पर उस पर उस जो सर्कुलर जारी हुआ है उसको इम्प्लीमेंट करेगा, ये ध्यान रखेंगे। अब इसमें जैसे सर्कुलर में कहा गया है कि सैनिक स्कूल में 67% सीटें राज्य व केंद्र शासित प्रदेशों के उम्मीदवारों के लिए आरक्षित होंगी जिसमें स्कूल स्थित है, और शेष 33% इन उन लोगों के लिए आरक्षित है जो उस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के बाहर से आते हैं। इसीलिए इसमें दो लिस्ट, यहां पर देखिए लिस्ट ए और लिस्ट बी बना दिया गया है। और ये कहा गया है कि प्रत्येक लिस्ट में 15% सीटें किसके लिए, शेड्यूल कास्ट, जैसे हमारे यहाँ ओबीसी, एससी, एसटी और जनरल, अब तो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन भी हो गया है जनरल में, तो इस तरह से अलग-अलग बांट दिया गया है। तो यहां पर आप देख रहे हैं ना 7.5% अनुसूचित जनजातियों के लिए, 15% शेड्यूल कास्ट के लिए और 27% अदर बैकवर्ड या नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी के लिए कह सकते हैं। और यह आरक्षण नीति 2021-22, तो ये 3-4 पॉइंट हैं, इसमें ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं तीसरी महत्वपूर्ण खबर की, Nepali army will be awarded the Maharathi honour to the chief of the Indian army. तो यह एक बहुत अच्छी खबर कह सकते हैं, पड़ोस से आ रही है, क्योंकि भारत और नेपाल के बीच लगातार कह, कह सकते हैं कि पिछले 2-3 वर्ष से तनातनी चल रही थी और यह तनातनी का फायदा कौन उठा रहा था? चीन उठा रहा था। तो ऐसे में यह बहुत अच्छी पहल है। अभी कुछ दिन पहले ही हमारे देश के रॉ के चीफ गए हुए थे वहां पे, क्योंकि नेपाल की सेना का सर्वोच्च सम्मान दिया जाना, ऐसे में चीन फिर से तिलमिला उठेगा। और भारत और नेपाल, चूंकि भारत और नेपाल के संबंध रोटी बेटी का संबंध कहा जाता है, तो नेपाली सेना भारतीय सेना अध्यक्ष मनोज मुकुंद नरवणे को नेपाल सेना का सर्वोच्च कहा जाने वाला महारथी सम्मान से नवाजेगी। और इसके लिए भारतीय थल सेना अध्यक्ष 4 नवंबर को नेपाल जा रहे हैं। तो इस तरह से कुछ दिन पहले अभी रॉ चीफ गए हुए थे सामंत गोयल जी। अब इसके बाद थल सेना प्रमुख को सम्मान दिए जाने से दोनों देशों के बीच सामरिक और कूटनीतिक संबंधों यानी स्ट्रेटजिक और डिप्लोमेटिक रिलेशन बहुत बेहतर होगा। भारत और नेपाल के बीच भौगोलिक, सांस्कृतिक, सामरिक स्तर पर पैदा हुई गलतफहमियों को दूर करने के लिए दोनों ही देशों के उच्चाधिकारी प्रयासरत हैं। कारण, चूंकि आप यहां पर देख सकते हैं कि भारत ने मैप में या नेपाल ने मैप में उत्तराखंड के लिपुलेख दर्रा हम लोग पढ़ते हैं कि नहीं, लिपुलेख दर्रा कहाँ है? उत्तराखंड में है। लिम्पियाधुरा और काला पानी के क्षेत्र पर कब्जेदारी का विवाद पिछले दो तीन साल से चल रहा है। नेपाल न सिर्फ लिपुलेख, लिम्पियाधुरा और काला पानी पर अपना दावा जता रहा है, बल्कि इस क्षेत्र को अपने में समाहित करते हुए नया नक्शा भी जारी कर दिया था चीन के भड़कावे में आकर के। तो इधर भारत ने इस क्षेत्र से मानसरोवर के प्रवेश द्वार तक सड़क का निर्माण भी कर दिया और यही कारण है कि चीन की छटपटाहट का सबसे प्रमुख कारण यही है। हाल ही में रॉ चीफ सामंत गोयल ने प्रधानमंत्री, नेपाल के प्रधानमंत्री कौन है? केपी शर्मा ओली हैं। याद रखेंगे, ये भी आ सकता है प्रश्न, केपी शर्मा ओली, इनका नाम ध्यान रखेंगे। और उस तरह से दोनों के बीच वार्ता हुई और भारत के लिए सकारात्मक संकेतों के बीच अब थल सेना अध्यक्ष मनोज मुकुंद नरवणे को नेपाल यात्रा और उन्हें नेपाली सेना का सम्मान दिया जाना रिश्तों में मजबूती आएगी। अब बढ़ते हैं अंतर्राष्ट्रीय मामलों में। Powerful earthquake in Turkey Greece, ये दोनों देश में आपस में विरोधाभास है, लेकिन आज यह यहाँ पर आपदा आई हुई है, भूकंप सात रिक्टर स्केल पर। याद रखेंगे तो तुर्की और ग्रीस में शक्तिशाली भूकंप की वजह से करीब 22 लोगों की मौत हो गई है। और यह क्वेक में कह सकते हैं भूकंप समोस के एजियन द्वीप पर। अब देखिए ये एजियन द्वीप कहाँ है, समोस कहाँ है, यह देख सकते हैं। तो एक हल्की सुनामी, सुनामी क्या है? समुद्री, समुद्री, समुद्र में आती है, ध्यान रखिएगा, और वही भयावह रूप ले लेती है। तो समुद्र के उफान के कारण बना, जिससे तुर्की के पश्चिमी तट के शहर पर सड़कों पर काफी पानी बहते देखा गया। तो इसमें देखिए मानचित्र में हम देखते हैं सामोस कहाँ है, यहाँ पर है। और सबसे ज्यादा जो तुर्की का शहर प्रभावित हुआ है वो इजमिर हुआ है। यहीं पर देखिए तुर्की की राजधानी अंकारा है और ये अंतालिया, ये सब बहुत ही महत्वपूर्ण शहर हैं। और इस्तांबुल आप देख रहे हैं ना, इस्तांबुल, वैसे तो इस्तांबुल ध्यान रखिएगा कि यह यूरोप में पड़ता है, इसमें दिखा दिया है। ये ध्यान रखिएगा कि टर्की को भी एक तरह से कह सकते हैं यूरोप का द्वार कह सकते हैं। यूरोप में यहाँ पर सी ऑफ मार्मरा है और उधर ब्लैक सी है, यहीं डार्डेनलीज जल संधि है, बास्पोरस जल संधि है, और ये देख रहे हैं ना एजियन सागर है, और इधर ये ग्रीस है, इसकी राजधानी एथेंस है। तो ये महत्वपूर्ण हो जाता है कि ये भी प्रभावित हुआ है, लेकिन सबसे ज्यादा यानी अब 22 लोगों में 20 मृत्यु हुई है टर्की से, दो लोग एथेंस से मृत्यु हुई है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं भूकंप की वजह से दिया है इजमीर शहर में ज्यादा नुकसान हुआ है, जहाँ बड़ी संख्या में ऊंची इमारतें हैं। तो इसमें थोड़ा सा जान लीजिए टर्की के बारे में। टर्की की कैपिटल अंकारा है, यहाँ पर दिया हुआ है, और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं रिसेप तैयब एर्डोगन। और टर्की खासकर भारत से संबंध आप देख सकते हैं, आज भी समाचार उसने जम्मू कश्मीर विवाद लगातार जम्मू कश्मीर के बारे में चर्चा कर कर भारत की भ्रिकुटी टेढ़ी कर देता है। और ऐसे में भारत ने ग्रीस के साथ सैन्य संबंध स्थापित कर टर्की को करारा जवाब दिया है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं टर्की की राजधानी अंकारा है, राष्ट्रपति ये हैं, यहाँ मुद्रा है तुर्की लीरा, ध्यान रखेंगे दोस्तों। और ग्रीस के बारे में भी थोड़ा सा जान लीजिए, बहुत ही प्राचीनतम शहर एथेंस, यहाँ पर सिकंदर भी यहीं से हुआ करता था, ध्यान रखेंगे। तो यह यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? क्यारिकोस मित्सोताकिस हैं, और कैपिटल एथेंस है, मुद्रा यूरो यह यूज करता है। तो ये देख रहे हैं ना, एथेंस है ये महत्वपूर्ण, और ये एजियन सागर है, इसी के बीच यहाँ पर देखें क्रिएट, ये ये सब इसी के अंतर्गत आता है। और इधर क्या है, मेडिटेरियन सी है, भूमध्य सागर है। इधर क्या है, आयोनियन सी है। तो यह महत्वपूर्ण है, इसीलिए देखिए ये सब क्या है, भूमध्य सागरी जलवायु वाले क्षेत्र हैं। यहाँ पर टर्की में भी सूखे मेवे वगैरह, अंजीर, इस सब का उत्पादन होता है, और इधर भी रसदार फल का उत्पादन होता है। अब बढ़ते हैं राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख व्यक्तित्व में। आज भारतीय व्यक्तित्व हैं के के शर्मा। ये 1983 बैच के आईएएस ऑफिसर रहे हैं और यह जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल के सलाहकार भी नियुक्त हुए थे। अभी उन्होंने कल ही इस पर से इस्तीफा दिया। अब जम्मू कश्मीर के नए चुनाव आयुक्त बन गए हैं, इलेक्शन कमिश्नर। और चुनाव आयुक्त दोस्तों संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 324, आर्टिकल 324 टू 329 में चुनाव आयोग होगा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, इसके साथ दो अन्य आयुक्त होते हैं। और भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन। ध्यान रखेंगे दोस्तों यहाँ पर। तो ये जो है राज्यपाल, उपराज्यपाल के सलाहकार भी थे, अब चुनाव आयुक्त बने हैं, और साथ साथ दिल्ली और गोवा के मुख्य सचिव भी रहे हैं। और इसके साथ रिटायर होने से पहले मानव संसाधन विकास मंत्रालय में भी सचिव रहे हैं और चंडीगढ़ प्रशासक के सलाहकार भी रह चुके हैं। यह इनका चित्र दिया गया है। अब बढ़ते हैं पुस्तकें और पुरस्कारों में। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, दस किताबें आज भी लिया है। The Indira Gandhi year, doctor Pranab Mukherjee, जो कि अब दुनिया में नहीं रहे, भारत के राष्ट्रपति भी रहे हैं, भारत रत्न प्राप्तकर्ता भी रहे हैं, और विभिन्न पदों पर वह बहुत सारे मंत्रालय पर पदासीन रह चुके हैं। प्रणवदा पश्चिम बंगाल से आते थे, तो उन्हीं की पुस्तक है the Indira Gandhi year, straight from The heart, straight from the heart Kapil Dev अभी कुछ दिन पहले ही दिल की बीमारी से ग्रसित थे, हालांकि अब वह हॉस्पिटल से वापस आ चुके हैं। मन की बात, मोदी जी मन की बात करते हैं, उसी पर आधारित पुस्तक राजेश जैन जी ने लिखी है। The past before us Romila Thapar, यह बहुत प्रमुख इतिहासकार हैं। The brief history of time Stephen Hawkins का नाम तो सुना ही होगा दोस्तों। The ministry of utmost happiness Arundhati Roy, ये बहुत ही महत्वपूर्ण कह सकते हैं, भारत में चर्चा में रहती हैं। यह कह सकते हैं कि यह ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं और इन्हें यह पहली ऐसी भारतीय महिला हैं जिन्हें मैन बुकर पुरस्कार मिला था। किसके लिए? गॉड ऑफ स्मॉल थिंग पुस्तक के लिए। और making of legend Bindeshwari Pathak, या सुलभ शौचालय, इंटरनेशनल सुलभ शौचालय की स्थापना इन्होंने की थी, बिंदेश्वरी पाठक का नाम तो सुना होगा। कारगिल के शेर शाह दीपक सुराना और the golden gate Vikram Seth, Leela Seth के पुत्र हैं, इनकी और भी है, सुटेबल बॉय भी पुस्तक है। और a long way PV Narasimha Rao, Pamulaparthi Venkata Narasimha Rao 1991 में भारत के प्रधानमंत्री बने थे और इन्होंने ही राव मनमोहन मॉडल यानी ओपन इकोनॉमी एलपीजी आया था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन यानी वैश्वीकरण, निजीकरण और उदारीकरण, जिसके वजह से भारत की अर्थव्यवस्था खुली अर्थव्यवस्था हो गई और इस तरह से विश्व की कंपनियां भारत में निवेश करने लगी और आज भारत कदम से कदम मिलाकर वैश्विक स्तर पर विकसित देशों के साथ लीडर के रूप में खड़ा है। तो उसमें बहुत बड़ा योगदान पीवी नरसिम्हा राव और उस समय के तत्कालीन वित्त मंत्री मनमोहन सिंह हुआ करते थे। अब बढ़ते हैं महत्वपूर्ण दिवस में दोस्तों, नेशनल यूनिटी डे इन 31 यानी आज के दिन राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है और दोस्तों यह 2014 से मनाया जा रहा है। और यह किसके बर्थ एनिवर्सरी है? यानी 1875 में आज ही के दिन सरदार वल्लभ भाई पटेल, इन्हें आयरन मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। और यह जब भारत स्वतंत्र हुआ था 1947 में, तो भारत देसी रियासतों में बटा हुआ था, कोई एक दूसरे सब इतर बितर थे, यानी अंग्रेज जाते जाते जैसे नहीं कोई मीटिंग होती है या मेला होता है जो खत्म होता है उसके बाद देखते हैं पूरा गंदगी हो जाती है। तो इस तरह से पूरा तहस नहस करके ये अंग्रेज हमारे भारत को छोड़कर चले गए थे और इस तरह से एकीकरण का कार्य किसी ने किया? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने। उसमें प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की भी सहमति थी और ऐसे में जितनी भी साढ़े पांच सौ से अधिक रियासतों का उन्होंने विलय किया, हैदराबाद रियासत, जूनागढ़ रियासत, जम्मू कश्मीर रियासत, ये सब मानने को तैयार ना थे। तो इन्होंने कल बल सभी का प्रयोग करके इन रियासतों का भारत में विलय किया और A grade, B grade, C grade, D grade श्रेणी में राज्यों को बांटा गया। बाद में भाषाई आधार पर राज्यों के गठन की मांग होती गई, फिर राज्य बनने स्टार्ट हुए। दोस्तों 1950 में इनकी मृत्यु हो गई इन्हें, और ये भारत के पहले उप प्रधानमंत्री भी थे। अब अगला है आज ही के दिन death anniversary of India's first women prime minister. इनको आयरन लेडी कहा जाता है। जैसे सरदार पटेल जी को आयरन मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है, इनको आयरन लेडी कहा जाता है। और यह पंडित जवाहरलाल नेहरू की पुत्री थी। इनको एक तरह से कह सकते हैं राजनीतिक राजनीति इनको विरासत में मिली थी। और यह 11 वर्ष में ही ब्रिटिश शासन के विरोध में वानर सेना बनाई थी और 42 वर्ष की उम्र में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष भी बनी थी। और शास्त्री जी के निधन के बाद, इवन ध्यान रखिएगा, शास्त्री जी के मंत्रालय में यह मंत्री भी रही हैं, सूचना एवं प्रसारण मंत्री। फिर उसके बाद शास्त्री जी के निधन के बाद यह भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बनी। और दोस्तों यह 4 बार प्रधानमंत्री थी, 1966 से लेकर के 1977 के बीच 3 बार प्रधानमंत्री, यानी 66, फिर 71 में इलेक्शन हुआ, इस तरह से 3 बार 67 में जो इलेक्शन हुआ, तो इस तरह से 3 बार प्रधानमंत्री, फिर 1980 में फिर से बड़े बहुमत से आई और इस तरह से 84 में आज ही के दिन इनकी मृत्यु, हत्या कर दी गई उन्हीं के अंग रक्षक के द्वारा। भारतीय इतिहास में इनको आलोचनाओं का भी सामना करना पड़ता है। 84 का सिख दंगा कह सकते हैं, ऑपरेशन ब्लू स्टार 84 में चलाया था और 1975 में आपातकाल। इन दो बातों की वजह से इनकी कभी-कभी आलोचना हो जाती है। लेकिन दोस्तों 1971 का युद्ध, 1971 का युद्ध में यह विश्व शक्तियों के सामने न झुकने के नीतिगत निर्णय से पाकिस्तान को परास्त किया और बांग्लादेश को मुक्ति दिलाकर, सोचिए 93,000 सैनिकों को आत्मसमर्पण कराया था, इन्हीं के कार्यकाल में हुआ था दोस्तों। तो यह स्वतंत्र भारत को एक नया गौरवपूर्ण क्षण था जब बांग्लादेश को मुक्त कराया था स्वर्गीय इंदिरा गांधी जी ने। गरीबी हटाओ का नारा इन्हीं का था। तो इस तरह से इन्होंने बहुत सारे कार्य, प्रिवी पर्स लोगों के जो बड़े-बड़े जमींदारी जमीनें थी उनको गरीबों में बांटा और इस तरह से इन्होंने बहुत सारे कार्य किए जिसकी वजह से आज भी यह चर्चा में रहती हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों खेल समाचारों में। 3 Indian reach the final of the Alexis Vastine international boxing tournament in Nantes. ये फ्रांस में शहर है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो विश्व चैंपियन के एकमात्र रजत पदक विजेता भारतीय मुक्केबाज अमित पंघाल, ये 52 किलोग्राम के, कभी-कभी ये पूछ लेता है कितने किलोग्राम में, कविंदर सिंह बिष्ट 57 और संजीत 91 किलोग्राम में फ्रांस के नांटेस के एलेक्सिस वेस्टाइन अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी टूर्नामेंट में स्वर्णिम पंच से एक जीत दूर हैं। तो हरियाणा के पंघाल ने सेमीफाइनल में अमेरिका के क्रिस्टोफर हरेरा को हराया, हराकर फाइनल में प्रवेश किया है। इसी तरह से एशियाई चैंपियनशिप के रजत पदक विजेता कविंदर ने फ्रांस के बेनिक जॉर्ज मेलकुमैन को एक तरफा मुकाबले में तीन जीरो से हराया। तो फाइनल में उनका मुकाबला एक अन्य स्थानीय मुक्केबाज सैमुअल किस्टो हरी से होगा। और इंडियन ओपन के चैंपियन संजीत ने अमेरिका के केशरोड फुलगलगम को दो एक से हराया। तो फाइनल में उनका सामना फ्रांस के सोहेब बोफिया से होगा। और शिव थापा जो गए हैं तिरसठ किग्रा में, सेमीफाइनल में स्थानीय खिलाड़ी लॉनेस हमरोई के हाथों एक दो से हारकर कांस्य पदक इनको ब्रॉन्ज मिलेगा। हालांकि सभी लोगों को कोई ना कोई पदक मिलेगा। अब आते हैं दोस्तों let us talk about some important fact में। कल ही का भाग जो छोड़ा हुआ था उसी को आगे बढ़ाते हुए भारत के प्रमुख नेशनल पार्क में आज हम बात करेंगे असम का। तो असम में मानस, काजीरंगा, नामेरी, राजीव गांधी, ओरांग, डिब्रू सैखोवा, ये सारे नेशनल पार्क हैं। और सबसे ज्यादा आप लोगों की परीक्षाओं में जो आया हुआ है मानस, काजीरंगा और ओरांग सबसे ज्यादा बार, लेकिन यह पांचों एक बार देख स-, देख लीजिएगा। तो आइए मानचित्र में देखते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये मानस नेशनल पार्क है, समझ में आई बात। नामेरी नेशनल पार्क यहाँ है और मानस हाथियों के लिए जाना जाता है। और काजीरंगा नेशनल पार्क एक सींग वाला गैंडा, और ओरांग नेशनल पार्क को राजीव गांधी भी कहते हैं। तो यह चार यह महत्वपूर्ण है, इन्हें ध्यान रखेंगे दोस्तों। और डिब्रू सैखोवा भी यहाँ पर दिया हुआ है। तो इस तरह से एक दो तीन चार पांच ये महत्वपूर्ण है, इसमें से कम से कम तीन आपको याद रहने ही चाहिए। अब आइए वापस आते हैं, अब आंध्र प्रदेश की बात करते हैं। राजीव गांधी, रामेश्वरम, पापीकोंडा, श्री वेंकटेश्वरा, नागार्जुन सागर, श्रीशैलम। यह देखिए मानचित्र में, तो यह आंध्र प्रदेश यहाँ पर आप देख सकते हैं पापीकोंडा नेशनल पार्क है, यहाँ पर वन राजीव गांधी रामेश्वरम नेशनल पार्क है, श्री वेंकटेश्वरा। अब नीचे यहाँ देखिएगा तमिलनाडु शुरू हो जाता है, कल इसकी चर्चा कर चुका हूँ इंडी का। तो यह इस तरह से, और तेलंगाना में कासु ब्रह्मानंद रेड्डी, याद रखिएगा मुर्गवानी, ये दोनों नेशनल पार्क तेलंगाना में हैं। अब वहीं पे बढ़ते हैं, तो ये तेलंगाना का भी मैंने चर्चा कर दी। अब आते हैं महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में आइए मानचित्र में यहाँ पर देख रहे हैं संजय गांधी नेशनल पार्क, और यहीं पर आप देख रहे हैं चांदोली नेशनल पार्क यह दिखा रहा है, और Tadoba national park, Navagaon national park, Gugamal national park, ये सब महाराष्ट्र में ही हैं। और ये देख रहे हैं ना, यहाँ पर देखिए बोरीवली, तादोबा, नवागांव, ये तीन महत्वपूर्ण हैं। अब बढ़ते हैं अंडमान निकोबार। दोस्तों सबसे ज्यादा वन्य जीव अभ्यारण्य, जैसे सबसे ज्यादा नेशनल पार्कों की संख्या कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। उसी तरह से सबसे ज्यादा वन्य जीव अभ्यारण्य की जो संख्या है अंडमान निकोबार में है। और केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे अधिक नेशनल पार्क भी अंडमान निकोबार में है। सैडल पीक भी है ना, सात सौ अड़तीस मीटर ऊंची है, अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी है। और Mahatma Gandhi marine, Campbell, Mount Harriet, Jhansi Rani marine, South Button, ये सब नेशनल पार्क कहाँ हैं?
अंडमान निकोबार। और जिसकी राजधानी क्या है दोस्तों? पोर्ट ब्लेयर है। और पोर्ट ब्लेयर कहाँ अवस्थित है यह पूछ लेता है, उत्तरी अंडमान में, मध्य अंडमान, लिटिल अंडमान, साउथ अंडमान। तो ये देख रहे हैं ना, तो वह दक्षिण अंडमान में अवस्थित है। सैडल पीक देख रहे हैं, नॉर्थ अंडमान में है। यहाँ पर आप देख सकते हैं माउंट हैरियट है, यहाँ महात्मा गांधी मरीन वंदूर हमने बताया, और रानी झांसी नेशनल पार्क। ऐसे उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम, तो उत्तर से दक्षिण इसमें लगाने को आ सकता है कैम्बेल बे नेशनल पार्क, यहाँ पर देख रहे हैं ना गलाथिया बे नेशनल पार्क। तो ये सारे जो है यहीं पर अवस्थित हैं। अब आते हैं वापस हिमाचल प्रदेश में पिन वैली और ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क। यहाँ आप देख सकते हैं ये हिमाचल प्रदेश है, ये उत्तराखंड के ऊपर जाएंगे, देखिए ना उत्तराखंड के ऊपर ये पिन वैली दिख रहा है, पिन वैली नेशनल पार्क और ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, ये दो हैं, और भी हैं यहाँ पर देख रहे हैं ना, लेकिन इंपॉर्टेंट यही दो हैं। अब बढ़ते हैं, नेक्स्ट है उत्तराखंड। यहां से भी खूब जिम कार्बेट, भारत का पहला 1936 में इसको स्थापित किया गया। फूलों की घाटी, Nanda Devi, Rajaji national park, Gangotri national park. और दोस्तों नंदा देवी यह जो है बायोस्फीयर रिजर्व भी है, इसको यूनेस्को की सूची में डाल दिया गया है। तो ये देख रहे हैं ना, उत्तराखंड में वैली ऑफ फ्लावर दिख रहा है, नंदा देवी, और यहीं पर नंदा देवी हो गया, राजाजी नेशनल पार्क देख रहे हैं, जिम कार्बेट नेशनल पार्क देख रहे हैं। तो ये चार पांच बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनको ध्यान रखिएगा। और यहीं ऊपर गंगोत्री नेशनल पार्क भी है। तो यह उत्तराखंड हो गया। अब आते हैं गोवा में सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य, मैंने बताया था ना नेशनल पार्क जम्मू कश्मीर में, और बर्ड सेंचुरी कहाँ है? गोवा में है। भगवान महावीर मोलेम इसे नेशनल पार्क भी कहते हैं। यह मानचित्र में देख सकते हैं, यहाँ मोलेम लिखा हुआ है, याद हो जाएगा। ये कहाँ है? गोवा में है। अब बढ़ते हैं, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में कांगेर घाटी, इंद्रावती और गुरु घासीदास भी है। आइए मानचित्र में देखते हैं। यहाँ पर छत्तीसगढ़ आपको दिख रहा है, ये देख रहे हैं ना गुरु घासीदास नेशनल पार्क दिख रहा है ना, गुरु घासीदास नेशनल पार्क। और इसी में एक इंद्रावती, ये देख रहे हैं ना, इंद्रावती नदी भी है। इसी पर भारत का चित्रकूट जलप्रपात है, वाटरफॉल, जिसे भारत का नियाग्रा कहा जाता है। और दोस्तों कांगेर घाटी नेशनल पार्क भी यही है, गुरु घासीदास, ये तीन इंपॉर्टेंट हैं। अब बढ़ते हैं केरल में। केरल में पहले भी चर्चा कर चुका हूं, इसलिए इसमें दो ही लिया हूं। साइलेंट वैली, जिसे शांति घाटी कहा जाता है, सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी यहां पाई जाती है। पेरियार हाथियों के लिए जाना जाता है। आइए यहां पर देखिए, सारा दिया हुआ है। Silent valley national park, Anamudi, Eravikulam, यहां पर देख रहे हैं ना, यहाँ पंबंदुम, पेरियार, तो सारे हैं यहाँ पर मैंने बोला था ना। अब आते हैं कर्नाटक में, यहाँ के भी बहुत बार एग्जाम में आए हुए, खासकर बांदीपुर, बनेरघट्टा, नागरहोल, ये सब एग्जाम में आए हुए हैं। कुद्रेमुख, तो बांदीपुर नेशनल पार्क, नागरहोल, अंसी, बनेरघट्टा और कुद्रेमुख। आइए मानचित्र में देखते हैं दोस्तों, यह कर्नाटक में देखिए अंसी नेशनल पार्क ये मिल गया, मिल गया कि नहीं? कुद्रेमुख, कुद्रेमुख चोटी भी है, 1892 मीटर चोटी है, जो कि बाबा बुदन की पहाड़ी में स्थित है, which is situated in Baba Budan hill. और दोस्तों यह लौह अयस्क के लिए जाना जाता है, it is famous for iron ore. तो कुद्रेमुख नेशनल पार्क है, देख रहे हैं ना, बनेरघट्टा नेशनल पार्क। और यह, यह स्पेशल फॉर बटरफ्लाई, तितलियों के लिए जाना जाता है। और ये है बांदीपुर नेशनल पार्क, ये है नागरहोल नेशनल पार्क। याद हो जाएगा दोस्तों। अब बढ़ते हैं केरल, कर्नाटक हो गया। पंजाब में हरिके झील वेटलैंड भी है और इसे नेशनल पार्क भी कहा जाता है। यहीं पर पंजाब में ऐसे बना करके लिख लीजिएगा हरिके, हरिके बैराज दोस्तों सुना होगा, ये वेटलैंड भी है। और यहीं पर सतलज और ब्यास नदी का संगम होता है। कपूरथला डिस्ट्रिक्ट में पंजाब के सतलज और ब्यास मिलती हैं और यहीं से इंदिरा गांधी नहर निकाली गई है, जिसे राजस्थान की लाइफ लाइन कहा जाता है दोस्तों। अब आते हैं बिहार में वाल्मीकि नेशनल पार्क है। यहाँ मानचित्र में आइए देखते हैं, यह वाल्मीकि दिख रहा है, याद हो जाएगा दोस्तों। अब बढ़ते हैं मेघालय में नौकरेक, नागालैंड में इटांकी नेशनल पार्क है। और यहाँ पर देख रहे हैं मेघालय में नौकरेक, यह है बायोस्फीयर रिजर्व भी है दोस्तों। बालपाक्रम नेशनल पार्क भी मेघालय में है। तो इस तरह से हमने लगभग पूरे नेशनल पार्क की चर्चा कर दी और इतना ही याद रखना, इसको इसी मैप में देख देख कर याद करेंगे तो बहुत आसानी से याद हो जाएगा। अब आते हैं हम लोग लास्ट सेक्शन में, आप लोगों का सेक्शन है जो कि लगातार उत्तर दे रहे हैं। गौरव कुमार झा, सोनिका खंडेलवाल, सूरज उपाध्याय, सुनील पाठक और सूरज और इस तरह से आयुष्कांत साहू थोड़ा लेट दिए हुए हैं, आदित्य कुशवाहा, शुभश्री साहू, दीप सुमन प्रजापति, शर्मिष्ठा रावत ये भी थोड़ा लेट दी हैं, अपूर्वा, प्रेरणा वर्मा, सूरज उपाध्याय, इन सब लोगों ने, सुशील सिंह, ज्ञान रंजन साहू, गौरव कुमार झा, ये लोग बहुत ही जल्दी उत्तर दिए हैं। और शिवांगी ये भी बहुत, विक्की थोड़ा सा लेट हुए थे आज, हालांकि आदित्य खैरवाल ये भी बहुत जल्दी देने का प्रयास किए थे उत्तर। तो इस तरह से आप सभी उत्तर दे रहे हैं, बहुत ही अच्छी बात है। रवि कुशवाहा, विश्वजीत कुशवाहा, ये सब लोग लगातार उत्तर दे रहे हैं, तो ये अच्छा लगता है आप लोगों के उत्तर आते हैं। अब आइए आज के पहले प्रश्न में, सार्वजनिक मामलों के सूचकांक 2020 यानी which state among the large state has the first position in the annual report of public affair index release. तो इसमें जो है तमिलनाडु होगा, आंध्र की, केरल की, महाराष्ट्र। अगला है क्वेश्चन, सैनिक स्कूलों में 27% सीटें किस शैक्षणिक सत्र से गैर क्रीमी लेयर ओबीसी के लिए आरक्षित होंगी? फ्रॉम विच एकेडमिक सेशन। मैंने बोला था ना 2018-19 या 19-20 या 20-21 या 21-22, इसी में आपको उत्तर देना है। नेक्स्ट है, नेपाल सेना का सर्वोच्च कहा जाने वाला महारथी सम्मान किस भारतीय प्रमुख को मिलेगा? अभी 4 नवंबर को दिया जाएगा। थल सेना अध्यक्ष, वायु सेना अध्यक्ष, नौसेना अध्यक्ष या इनमें से कोई नहीं। अगला है, हाल ही में आए भूकंप की वजह से तुर्की के किस शहर में ज्यादा नुकसान हुआ है? तो वह इजमिर है, इस्तांबुल है, अंकारा है या अंतालिया। ये चारों प्रमुख शहर हैं, ये तो राजधानी ही है, ध्यान रखेंगे। और तुर्की की मुद्रा का क्या नाम है? दिरहम, लीरा या टका या रियाल, ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब जम्मू एवं कश्मीर का प्रथम, यहाँ कह सकते हैं प्रथम क्या नया, हाँ यह ध्यान रखिएगा, इसको ठीक कर लीजिएगा। न्यू जो अभी बने हैं चुनाव आयुक्त, इसको ठीक कर लीजिएगा। न्यू इलेक्शन कमिश्नर के के शर्मा बने हैं, यशवर्धन कुमार सिन्हा, आलोक वर्मा या नृपेंद्र मिश्रा। अगला है ए लॉन्ग वे किस पूर्व प्रधानमंत्री की रचना है, यानी पुस्तक है? अटल बिहारी वाजपेयी, पीवी नरसिंहा राव, राजीव गांधी या विश्वनाथ प्रताप सिंह। अगला है राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? 28 अक्टूबर, 29 अक्टूबर, 30 अक्टूबर या 31 अक्टूबर। अगला है कविंदर सिंह बिष्ट किस खेल से संबंधित हैं? हॉकी, बैडमिंटन, मुक्केबाजी या कुश्ती। अगला है कांगेर घाटी राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में अवस्थित है? उत्तर प्रदेश, यानी Kanger valley national park is located in which state? Uttarakhand, Chhattisgarh, Maharashtra. तो इस तरह से ये आज का सेक्शन कंप्लीट होता है। दोस्तों आज का वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और लगातार आप लोग पढ़ाई करते रहें, आगामी परीक्षाओं में सफलता जिससे अर्जित कर सकें। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू।